Welcome back to my kitchen. दोस्तों, ठंड का मौसम आ चुका है, अभी खजूर का गुड़ भी अवेलेबल है। तो आज हम बनाएंगे एक, इसे हम लोग बंगाली में पीठा बोलते हैं, इसे भापा पीठा बोलते हैं। आप लोग शायद इसको देख के इडली बोल सकते हैं, लेकिन ये इडली नहीं है, इसे हम लोग बंगाली में भापा पीठे बोलते हैं। चलिए बनाते हैं इसे। इसके लिए हम लोग को लगेगा चावल। हम लोग को चावल रात को भिगो देना है। सारा रात भिगोया हुआ चावल को सुबह हम उसे ग्राइंड कर लेंगे। हाँ, एक बात, ग्राइंड हम यहाँ पर ऐसे पानी दे के नहीं करेंगे। ग्राइंड इसको चावल को पानी से निकाल लेंगे, फिर इसको थोड़ा सुखा लेंगे, फिर इसे ग्राइंड करेंगे। ग्राइंड करने के बाद एकदम मैदे के जैसा डस्ट होगा, गीला गीला नहीं होगा। हम आपको वो भी दिखा देंगे कैसे होता है। देखिए, ये वाला चावल मैंने ले लिया है, ये सारा रात भीग चुका है। अभी भीगने के बाद अभी इसको देखिए, अभी ये अभी भी गीला गीला है, मैंने इसे सुखाया भी नहीं, गीला गीला है, सिर्फ चावल को ड्रेन किया है। मिक्सर ग्राइंडर में वहीं से चावल उठा के डाली हूँ। अभी इसको ग्राइंड करेंगे। पहले हम तो ढक्कन लगा के ही ग्राइंड करते हैं, नहीं तो वो छिड़क के ऊपर आने वाला है। कुछ देर बाद मैंने देखा यहाँ पर कि वो सूखा सूखा होने लगा है। देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए सूखा सूखा हो जा रहा है। तो ये ऑटोमेटिक ही बनता है, यहाँ पर आपको सुखाना नहीं है, वो सिर्फ चावल को थोड़ा सा पानी ड्रेन कर दीजिए और उसी को ऐसे घुमाते रहिए, ये पूरा आपको डस्ट ही निकल के आएगा। देखिए, मैंने यहाँ पर पहला सेट ग्राइंड कर लिया है। देखिए, ये ग्राइंड हो ही रहा है। अभी जो ग्राइंड हो चुका है उसको अच्छी तरह से छलनी से छान लेंगे। जैसे छानेंगे ना, ये देखिए जितना ग्राइंड मतलब पाउडरी ग्राइंड जो हुआ है वो निकल आएगा और जो बाकी का जो हिस्सा मोटा मोटा है वो रह जाएगा। उसको हमको दोबारा ग्राइंड करना है, ठीक है। तो इसको दोबारा जो नहीं रह जा रहा है उसको दोबारा हम ग्राइंड करेंगे। तो इसी तरह से सारे चावल जो मैंने भिगो के रखा है वो सारे चावल को इस तरह से ग्राइंड कर लेंगे। अभी देखिए यहाँ पर जो मैंने निकाला, मतलब छन्नी से छान के जो पाउडर वाला निकाला उसका भी हल्का सा पानी देंगे। देखिए अच्छी तरह से पानी को मिक्स करेंगे। देखिए इतना पानी नहीं देना कि ताकि वो पेस्ट बन जाए, हम इतना ही पानी देंगे कि वो मिलाने के बाद वो फिर से वही जैसा यहाँ पर देखिए ये टेक्सचर ऐसा रहेगा, ना भीगा रहेगा ना सूखा रहेगा, ठीक है। तो ये जैसे हम इसको हाथ देंगे, जैसे मोटा वाला सूजी का दाना होता है ना, ठीक उस तरह से होगा, लेकिन ये भीगा भी नहीं रहेगा और ज़्यादा सूखा भी नहीं रहेगा। देख लीजिए मैं कैसे बना रही हूँ। तो पानी दे के अच्छी तरह से पानी को मिला लेंगे। और अभी यहाँ पर जैसे हम कद्दूकस करते हैं ना, उससे इसको जैसे वहाँ पर थोड़ा सा लंप जैसा बना के इसके ऊपर से दोबारा ऐसे चला लेंगे, ताकि देखेंगे तब ना ये मोटा मोटा दाना के आकार में निकलने वाले हैं, लेकिन ज़्यादा मोटा नहीं, छोटा छोटा, लेकिन यहाँ पर ये पानी मिला हुआ है, इस तरह से ये चीज़ बनेगा।
और आपको यही प्रोसेस से ही करना है, ये कोई और प्रोसेस से नहीं बनता है। इसको पहले ग्राइंड कर लेना पड़ता है, फिर पानी से इसको दोबारा मिक्स करना पड़ता है, फिर इसको छोटा छोटा पेड़ा बना के, तो चलनी वाला जैसे यहाँ मैंने कद्दूकस वाला से किया है, या तो मोटा वाला चलनी अगर पा, आपके पास है तो उससे कर लीजिए। तो इसको इस तरह से आपको छान लेना है। तो जैसे छान आप ये पूरा धीरे धीरे जितना आपको बनाना है उतना क्वांटिटी में आप इसको छान लीजिए। तो अभी मैंने एक हांडी यहाँ पर लिया है। अब ऐसा बर्तन लीजिए जिसका मुंह छोटा हो। तो मैंने ओवन में बिठा दिया है, उसमें पानी दे दिया बॉईल होने के लिए और ऊपर से एक कपड़ा बांध के दिया है। और इधर मैंने एक कटोरी लिया है और जो मैंने छान के रखा था जो आटा, उस आटे को मैं ऐसे फ्लफ़ी फ्लफ़ी पूरा एकदम दबा के नहीं भरना है, हल्का हल्का आपको थोड़ा सा दबाएंगे, हल्का हल्का दबाएंगे। और बीच में से ये ऑप्शनल है, आप गुड़ दे भी सकते हैं नहीं भी दे सकते हैं। मैं यहाँ से बीच में से गुड़ डाल रही हूँ ताकि जब वो खोले, मतलब ये जब बन के तैयार होगा, आप जब इसको तोड़ेंगे तो बीच में से मीठा मीठा निकलेगा और कुछ नहीं। अगर चाहे तो ये ना भी दे सकते। जिन लोगों को शुगर का प्रॉब्लम है कि ये गुड़ नहीं खाना चाहते हैं या मीठा नहीं खाना चाहते हैं, वो लोग इस स्टेप को स्किप कर दें। तो ये मैंने गुड़ दे दिया। अब गुड़ को भी कवर कर देंगे थोड़ा ऊपर से, फिर से वो गीला हुआ आटा दे के तो ये पूरा डाल देंगे ऊपर से और हल्का सा दबाएंगे, ज़्यादा आपको नहीं दबाना है इसमें। देखिए मैं हल्का सा इसको प्लेन कर दे रही हूँ, ठीक है। तो जितना हो सके आप ये पूरा फिलअप कर दीजिएगा, कटोरी जो साइज़ का लीजिएगा वो पूरा फिलअप करके कवर कर दीजिएगा ना। अभी ले लेते हैं एक सूती का कपड़ा। ये सूती का कपड़ा इसके ऊपर कवर कर देंगे। कवर करने के बाद इसको सीधा देखिए पीछे से इसको पकड़ लेंगे, ऊपर से नहीं पकड़ना, सिर्फ कपड़े को ही पकड़ लेंगे पीछे से, चोटी जैसे पकड़ते हैं। और इसको पूरा उल्टा करके वो जो हांडी है हांडी के ऊपर रख देंगे और धीरे से इसका ऊपर का जो कटोरी है वो निकाल लेंगे। अभी देखिए पूरा शेप में है। अब धीरे से इसको कोई हिलाना नहीं है। उसी तरह से सिंपल पार्सल जैसे कवर करते हैं उसको फिर से कवर कर देते हैं और ऊपर से एक कटोरी उसके ऊपर ढक देते हैं। हाँ, कटोरी ऐसे साइज़ का लीजिएगा जिस साइज़ का आपने बर्तन लिया है, मतलब हांडी जिस साइज़ का मुंह है उसके हिसाब से कटोरी का ढक्कन होना चाहिए, ताकि जो स्टीम है बाहर ना जा पाए। देखिए मेरा स्टीम हो चुका है। एक पीठा स्टीम होने में ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार मिनट लगता है, मैक्सिमम फाइव टू सिक्स, उससे ज़्यादा नहीं लगता है। देखिए ये पूरा बन चुका है। अब इसको हम तोड़ेंगे। तो मैंने मैं यहाँ पर देखिए धुआं एकदम निकल रहा है, इसको मैं छुरी से काट रही हूँ। देखिए थोड़ा सा गुड़ बाहर भी आ चुका है, जैसे लग रहा है इस पीठा का दो आँख बना है। तो देखिए धुआं निकल रहा है, मैं इसका हाथ नहीं दे पा रही हूँ, बहुत ही गर्म है। इसको ऐसे तोड़ दिया है। अभी आपको बाहर से भी दिखाते हैं, अंदर से भी दिखाते हैं। देखिए अंदर में पूरा गुड़ जैसे आ, बोलते हैं ना वो सुजू का वो लोग डोरेमोन जैसे खाता है, डोरा केक, पूरा डोरा केक के जैसा लगेगा देखने में। तो मेरा देखिए हांडी यहाँ से स्टीम फिर से निकल रहा है तो मैं यहाँ पर दूसरा बिठा देती हूँ तब तक। अभी इसको भी कवर कर देते हैं। देखिए मैंने कटोरी निकाल लिया है। अभी इसको भी धीरे से आराम से कवर कीजिएगा ताकि ये जो कटोरी का शेप हमने दिया है वो ख़राब ना हो जाए। अब ये कवर करने के बाद अभी बड़ा एक कटोरी से इस हांडी का मुंह कवर कर देंगे ताकि बाहर से इसका स्टीम ना निकल जाए। स्टीम इसके अंदर ही रहे और स्टीम ये पूरा कुकिंग स्टीम में ही होगा, ठीक है। तो जब तक ये बन रहा है।